आज हम बात करने वाले हैं भारती योद्धाओं के बलिदान और उनके अतुल्य सौरे की बात है हाइपा युद्ध की पराजय का इतिहास लिखने वाले इतिहास कारों ने बड़ी सफाई से भारती योद्धाओं की अकल्पनिये विज्यों को इतिहास के पन्नों में दर्ज नहीं होनी दिया सारे तोर पर मरने के बाद जी उठने वाले देश इसराइल की आजादी के संघर्ज को जब हम देखेंगे तब हम पाएंगे कि यहूदियों को उनके इश्वर के प्यारे देश का पहला हिस्सा भारती योद्धाओं ने जीत कर दिया था वर्स 1918 में हाइफा युद्ध में भारत के अनेक योद्धाओं ने अपने प्राणों का बलदान दिया समुद्री तट सहर हाइफा की मुक्ती से ही आधुनिक इसराइल के निर्मान की नीप पड़ी थी इसलिए हाइफा युद्ध में भारती सेनिकों ने जो बलदान दिया उसे इसराइली आज भी समराण करते हैं इसराइल की सरकार आज तक हाइफा, येरुसलम, रामले और ख्यात के समुद्र तटोब बनी 900 से अधिक भारती सेनिकों की समाधियों की अच्छी तरह से देख भाल करती है इसराइल के बच्चों को इतिहास की पाठ्ठी पुस्तकों में भारती सेनिकों के सौर ये पराकर्म की कहानिया पड़ाई जाती है प्रतेग वर्ष 23 सितंबर को भारती युद्धाओं को सम्मान देने के लिए हाइवा के महापौर, इसराइल की जन्ता और भारती दूतावास के लोग एकत्र होकर हाइवा दिवस मनाते जहां एक तरफ हमारे लिए गौरब की बात है कि इसराइक के लोग भारती युद्धाओं के बल्दान को अब तक सम्मान दे रहे हैं वहीं दूसरी और दुख की बात है कि अपने ही देश भारत में इस महान जीत के नायकों के सौरिके किस से पढ़ाय और सुनाय नहीं जाते हाला कि भारती सेना आवश्य ही 23 सितंबर को हाइपा दिवस मनाती है अब हम समझ सकते हैं कि भारत और इसराइल के रिस्तों में एक दूरी होने के बाद भी सारजनिक दूरी होने के बाद भी जो गर्मा हट बनी रही वह भारतिय सेनिकों के रख की गर्मी से है भारतिय युद्धों के प्राक्रम और साहस को समझने के लिए हाइपा युद्ध के पन्ने पलकने होंगे हाइपा का युद्ध माना वित्यहास का सबसे बड़ा और अपनी तरह का आखरी युद्ध है पर्थम विश्विद्ध के दोरान तुर्की सामराज जिसे इसराइल के हाइपा सहर को आजाद कराने के लिए बिटिस सेना की सहयता के लिए जोदपूर, मैसूर और हैदरावाद के सेनिकों को भेजा गया था चुकि हैदरावाद के निजाम तरह भेजी गई तुकडी में लगभग सभी सहयनिक मुस्लिम थे इसलिए बिटिस सेना के अधिकारियों ने उन्हें सीधर युद्ध के मैदान में नहीं उतारा निजाम के सेनिकों को युद्ध बंदियों के प्रवंधन और उनकी देखरिक का काम सहपा गया रसुई का काम सहपा गया जबकि मैसूर और जोदपूर की घुड़ सवार सेन ने तुकड़ियों को मिला कर एक विसेश इकाई मनाई गई थी तुर्की, आस्ट्रिया और जर्मनी की सयुक्त साधन संपन सक्ति खाली सेना के ब्रोद्ध भारती सेन दल का नेत्रत जोदपूर के मेज़ दलपसिंग सेखावत ने किया जो इस युद्ध में वीरगती को प्राप्थ हुए आदम साहस और सैन ने रणनीती का प्रदर्शन करने वाले मेज़ दलपसिंग सेखावत को हाइफा के नायक की रूप में जाना जाता है हाइफा का युद्ध इसलिए बड़े युद्धों में सामिल है क्योंकि इस युद्ध में एक्षा सक्ती और आत्म विश्वास की विजए हुई थी एक ओर तुर्की, जर्मनी और आस्ट्रिया की संयुक्त सैना अपनी चोहनियों पर मजबूती से जमी हुई थी उनके पास तो, बम और बंदुग जईत अत्यादों निक थियार थे जबकि बारती सहनिकों ने उनका मुकाबला केवल तलवार और भालों से किया उन्होंने पैदल और घुड़ों पर सवार होकर युद्ध नकेवल लड़ा बलकि अकल अपनिये विजय भी प्राप्त की यह दुनिया के इतिहास में घुड़ सवार सैना का अंति महान अभियान था इसके साथ ही यह सेन इतिहास में एक मातर घटना है जब घुड़ सवार सैना ने सबसे कम समय में सुरक्षित और चाक चौबंद सहर पर कबजा कर लिया हाइफा पहुचने के बाद जब पिटिस सैना को दुस्मन की मौरचाबंदी और तागत के बारे में पता चला तो विगेडियर जनरल A.D.A. किंग ने सैना को बापिस बुला लिया था विगेडियर का निर्ने उचित ही था क्योंकि तुरकी के सैना सुरक्षित और युद्ध की दरश्टी से लाप्रदिस्तिती में थी परन्तु भारती युद्धा सैना को बापिस बुलाने के निर्ने से खुस नहीं थे उन्होंने कहा कि हम अपने देश में किस मूँ से लोटेंगे अपने देश की जनता को कैसे बताएंगे कि सक्तुर के डर से हमने मैदान छोड़ दिया युद्ध के मैदान में पीट दिका कर भागना उचित नहीं माना जाता इसलिए हम तो लड़कर यहीं बीरगती प्राप्त करना पसंद करेंगे भारती युद्धा सीधे मौत के मुँ में जाने की इजाज़त मांग रहे थे काफी समझाने के बाद भी जब भारती ये सेनिक नहीं माने तब बिटेश सेना के अधिकारी समझ गए कि ये असली युद्धा है इन्हें रोका नहीं जा सकता भारती युद्धाओं के द्रण संकल्प और अदम में साहस को देखकर उन्हें हमली की इन्मती दे दी गए तलवार और भालों से सुसजिट घुड सवार और पैदल भारती सेना ने 23 सेना को सुबा 5 वजे हाईपा की ओर बढ़ना परारम किया भारती सेना का मार्ग माउंट कारमल पर वथ रंखलाज के साथ लगता हुआ था और किशोन नदी और उसकी सहाइक नदियों के साथ दलदली भूमी की एक पट्टी तक सिमित था जैसे ही सेना 10 वजे हाईपा पहुँची वह माउंट कारमल पर तैना 77 एमेम बंदूग से निसाने पर आ गई परन्तु भारती सेना का नित्रत कर रहे जवानों ने यहां बहुत सुजबु दिखाई मैसू लांसर्स की एक स्क्वाडन सेर्वू रेंजर्स के एक स्क्वाडन के समर्थन से इंडक्षन की ओर से माउंट कारवल पर चड़ी उन्होंने इस दुस्मनों पर अचानक आश्यचकित कर देने वाला हमला करके कारमल की धलान पर दो नौ सेनिक तोपों पर कबजा कर लिया उन्होंने दुस्मनों की मसीनगनों के खिलाब भी वीरता के साथ सौरे का प्रदर्शिन जारी रखा उधर दो बजे बी बैटरी HAC के समर्थन से जोदपूल लांसरस ने हाइपा पर हमला किया मजबूत प्रतिरोद के बावजूत भे लांसरस ने बहाद दुरी के साथ दुस्मनों की मसीनगनों पर सामने से ही आकरमन किया तीन बजे तक भारती गुड़ सवारों ने उनके इस्थानों पर कबजा कर तुर्की सेना को पराजित कर हाइपा पर अधिकार कर लिया भारती सेनकों की कुशर रनीसी से प्राप्त अकल्पनिय विज़े के कारण इस युद्ध को इतिहास के प्रष्णों पर स्वने मक्षणों में दर्ज किया गया है फोजी पाठी ग्राप में इस युद्ध को पड़ाया जाता है मिस्र और फिलिस्तीन के सेन्ड अवियान में भारती घुड सवार सेन्ड तुकडी की कारवाई को अदुतिय बताया गया है पूरे अवियान के दौरान घुड सवार सेना की कारवाई के समान कोई अन्युद्ध नहीं लड़ा गया था मसीन दिन की गोलियां भी बार बार तेजी से आगे बढ़ रहे घुडों को रोकने में असफल रही थी इसी तरह बिटिस फोज का इतिहास नामक पुस्तक में इस युद्ध का विवरंड दिया गया है यह निश्चित रूप से विश्व के इतिहास में एक मात्रा उसर था जब एक स्वरक्षिस सहर पर तेजी से बढ़ती गुरसवार सेना दोरा कबजा कर लिया गया इसी तरह जर्णल आलन वी ने अपने डात के मुख्य भाग में विशेश रूप से भारते हैं युद्धाओं और उनका नितरुत कर रहे हैं मेज़दल पसीन से खावत की बीटता का उलेक किया है वे लिखते हैं जब मैसू लांसर्स माउंट कारमल की धलांदार चटानों को पार कर रहे थे जोत्पु लांसर्स धर्ती को रोंगते हुए दुस्मनों की मसीन गन पर चड़ाई करते हुए सहर में तेजी से आए वहां रास्तों पर बहुत से तुर्कों पर भालों से प्रहार किया करनल ठाकु दलपत सिंग ने वीरता के साथ आकरमन का नित्रत्त किया यहां यह वताना उचित होगा कि Military Cross का सम्मान ठाकुद दलपत सिंग को दिया गया और यह सम्मान उस समयबटे सरकार दोरा भारती सेनिकों को दिया जाने वाला सरबोच ची वीरता सम्मान था मीजद दलपत सिंग, सेखावत के साथ ही कैप्टन अनूप सिंग और लेफ्रिनेंट सगस सिंग को भी वीरता पूर्वक लड़ने के लिए सरबोच वीरता सम्मान Military Cross से सम्मानित किया गया था लगबग 2000 वर्स से अपनी जन भूमी से बेद अखल दुरवेवार और अमानवी यातनाओं के सिकार यहूदियों के लिए 23 सितमबर 1918 को तुर्की सामराज्य से हाइपा सहिर की मुक्ती का बहुत महित्त था यूरोप सहित दुनिया के अन्य हिस्सों में रह रहे यहूदियों ने जब हाइपा की मुक्ती का समाचा सुना तो वे खुसी से जूम उठे उन्हें अपना संकल्प पूरा होते हुए दिख रहा था दुनिया में यहां वहां फेले यहूदि अपनी मात्र भूमी इजराइल को पुने प्राप्ट करने के अपने संकल्प का प्रतेदिन इस्मरन करते थे प्रतेक यहूदी दूसरे यहूदी से विदा लिते समय यह कहना कभी नहीं भूलता था कि अगली सुबह अगली मुलाकात येरुसलम में होगी हाइपा की मुक्ती से उन्हें अपना सुपन पूरा होता दिख रहा था इसराइल से निसकाशन के बाद यहाँ वहाँ गुजर वसर कर रहे यहूदी ने सन 1919 में हाइपा में पहुँशना प्रारम कर दिया था दुत्य विशुद्य के दौरान उन्होंने अपने लिए अलग देश इसराइल की मांग जोर सोर से उठाना प्रारम कर दी थी अन्तता यहूदियों के प्रयास रंग लाए और 30 साल बाद वह दिन आ गया जब उन्हें 1947 में अपना देश इसराइल प्राप्त हुआ हाई पासहर की मुक्ती के बाद भी भारती सेनिकों ने बिटेस, आस्टेलिया और नीजिलेंड के सेनिकों के साथ मिलकर पूरे इसराइल को मुक्त कराने के लिए कुछ और लड़ाईयां भी लड़ी इसराइल की आजादी के लिए लड़े गए विविन युद्धों में लगभग 967 भारती सेनिकों ने अपने प्राणों का बल्दान दिया है भारत के प्रती इसराइल का जो कृतक गिता का भाव है संभवत उसके पीछे इनी महान युद्धाओं का बल्दान है भारत और इसराइल के बीच ये रक्त संबंध ही है भारत के प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी जब इसराइल पहुँचे पहली बार भारत का कोई प्रधान मंतरी इसराइल दया तब वे हाईपा युद में वीरगती प्राप्त किये इन सेनकों के समाधी स्थल्पत जरूर पहुँचे अवस्य पहुँचे और अपने भारती सेनकों के एदम में साहस से दुनिया को परचित कराया उनके पती सुधानजली वक्त की जिस तरह इसराइल अपने बच्चों को साहसी बनाने के लिए पाठ्थ पुस्तकों में हाईपा युद भारती सेनकों के सौरिका पड़ाता है उसे देखते हुए भारत सरकार को भी अपने हाँ पुस्तकों में पाठ्थ पुस्तकों में इन बीर गाधाओं को स्थान देना च कि नदे एजड हू frenchी से एजा हू ठड़ार थार समय है